zomato जैसा अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक ने भी एक हफ़्ते के अंदर 15 परसेंटेज का रिटर्न दे चुका है। तो इतना बढ़िया तेज़ी का पीछे कौन सा ऐसा रीज़न है उसके बारे में भी बात करेंगे। उसके साथ ही साथ टेक्निकल एनालिसिस क्या कुछ कह रहा है कि क्या ये शेयर के अंदर फिर से और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकता है क्या, और क्या ये पर एक अच्छा खासा फिर से तेज़ी का रिज्यूम हो सकता है, उसके बारे में अब अभी हम लोग बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना एंड इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि क्या ये शेयर अभी रेजिस्टेंस के आसपास है या फिर ये शेयर अभी सपोर्ट लेवल के आसपास है। तो उसके लिए आपको एक ट्रेंड लाइन डालना पड़ेगा जो कि इसी लेवल का आसपास से आप देखिए कि किस तरह का अभी ये ट्रेंड लाइन हो रहा है। सबसे पहले तो ये लेवल का आसपास आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिला है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है मार्केट ने, इसी लेवल का आसपास रेजिस्टेंस लिया है। उसके बाद मार्केट ने फिर से यहाँ पे तगड़ा वाला रेजिस्टेंस लिया है, जहाँ पे बिग वॉल्यूम के साथ मार्केट ने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है। यह आपको ध्यान में रखना होगा। सो, फ़िलहाल के लिए zomato का शेयर अभी भी रेजिस्टेंस के आसपास ही है और अगर हम लोग फिबोनाची को डालते हैं टॉप टू बॉटम तो यहाँ पे गैस अभी भी शेयर ने 23.6 परसेंटेज का जो मेजर हार्डल है उसको भी ब्रेक नहीं कर पाया है। यानी कि गैस ये जो लेवल आपको दिख रहा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो लेवल है ये एक तगड़ा वाला रेजिस्टेंस का एरिया है जो कि सेवेंटी रुपीज़ से लेकर सेवेंटी फाइव रुपीज़ के बीच में ये जो एरिया है ये एक तगड़ा वाला सेलिंग एरिया है, जहाँ पे आपको एक अच्छा खासा सेलिंग भी देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकआउट भी दे देता है उसके बाद भी 23.6 परसेंट लेवल का आसपास भी आ जाएगा और उसके बाद ये 23.6 परसेंट लेवल का आसपास जैसे ही आएगा तो यहाँ पे एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। अगर मार्केट ने ये 23.6 परसेंट लेवल को उसके साथ ही साथ 75 रुपीस के अभाव पर चला जाता है, उसके साथ ही साथ अगर मार्केट ने इसी लेवल का आसपास होल्ड करता है तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा पोजीशन ऐड कर सकते हो, मगर अभी के लिए आपको कोई भी पोजीशन ऐड नहीं करना है। अगर आपके पास ये शेयर ऑलरेडी अवेलेबल है तो फिर आप यहाँ पे ये काम कर सकते हो। आपको नज़र रखना होगा 70 टू 75 रुपीज़ के बीच में क्या ये शेयर सेलिंग का प्रेशर फेस कर रहे हैं। अगर फेस फेस कर रहे हैं तो फिर आप यहाँ पे यहाँ पे सेल भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो। तो अभी फिलहाल के लिए गाइस ऐसा ही कुछ अपडेट निकल के आ रहा है। उसके साथ ही साथ अगर हम लोग सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट लेवल और भी ज़्यादा नीचे की तरफ है, 65 से लेकर यहाँ पे 46 के आसपास यहाँ पे थोड़ा बहुत सपोर्ट भी दिख रहा है। और मार्केट यहाँ पे एक ट्रायंगुलर पैटर्न फॉर्मेशन की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट दे देता है तो फिर तो यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न नहीं होगा, अगर यहाँ पे मार्केट ब्रेकआउट नहीं दे पाता है और फिर से अगर यहाँ पे सेलिंग प्रेशर फेस करता है तो फिर गाइस यहाँ पे एक ट्रायंगुलर पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो सकता है। तो अभी के लिए आपको वॉच एंड वेट का सिचुएशन रखना होगा और आगे आने वाले दिनों में मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि zomato का शेयर में बाइंग करना चाहिए या फिर सेलिंग करना चाहिए। तो अगर आपको वो अपडेट चाहिए तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। So thank you so much for watching this.